देखो, एक सिंपल सी चीज़, Goiter, अ, जो है वो क्या है, इसको समझने की अगर कोशिश करें तो पता चल जाएगा। अ, पहला पार्ट, पहला पार्ट, कोई डिपोजिशन कहीं पर भी होता है, Goiter भी तो एक तरीके से टिश्यू बढ़ रहा है एक ही जगह पर, है ना, डिपोजिशन है एक तरीके का। अगर टिश्यू कहीं पे बनता है तो एक लिमिट के बाद में ना उसको खत्म हो जाना चाहिए, उसको निकल जाना चाहिए, उसका काम पूरा हो जाना चाहिए उस जगह पे। मगर एक ही जगह पे टिश्यू बन रहा है, तो अगर अपने बॉडी का transportation factor, detox factor, transportation और डिटॉक्स फैक्टर अगर आप बढ़ा देंगे तो क्या होगा, किसी भी तरीके की सूजन, किसी भी तरीके की सूजन या मास, टिश्यू मास, उसमें कमी आएगी, ऐसा आपको देखने को मिलेगा। दूसरी बात, ऐसे छोटे अगर ट्यूमर्स हैं, ट्यूमर टाइप भी है, तो वो कभी भी उसका रिस्क जो आगे चल के मेटास्टेसिस का होता है, अनकंट्रोल ग्रोथ का होता है, वो खत्म हो जाएगा। बॉडी में हमने देखा है कि अगर हम प्रेशर जनरेट करें ठीक तरीके से तो किसी भी तरीके का ब्लोटिंग, सूजन आना, ब्लोट करना, है ना, गैसियस रिटेंशन, वाटर रिटेंशन, ये दोनों का दोनों जाने लग जाता है। आप प्रेशर डाल रहे हो, प्रेशर से वो क्लियर आउट हो रहा है। कुछ लोगों को जब वो Kumbhak करेंगे तो डकारें आएँगी, यानी कि आपके शरीर में गैसेस मूवमेंट शुरू हो गया। तो कोई भी तरीके का रिटेंशन या डिपोजिशन आप देखेंगे, सूजन, इस तरीके की चीजें निकल जाती हैं। इसी वजह से जो थोड़े लंबे समय तक Kumbhak करते हैं उनके बॉडी में फैट कभी भी नहीं बनता, वो लीन होता है, हमेशा उनके शरीर में फैट बनना कम हो जाएगा। हाँ, कई लोगों का थोड़ा ज्यादा समय में ये सिचुएशन आएगी, मगर ये आएगी जरूर। तो टिश्यू का डिपोजिशन एक पहला फैक्टर है जो कि Kumbhak करते ही ये डिपोजिशन निकलना शुरू हो जाता है, जाना शुरू होता है। छोटी मोटी गांठें शरीर में आपको देखने को मिलेगी कि चीज खत्म हो गई। स्किन का टेक्सचर भी जो है तो वो सॉफ्ट हो जाएगा, जो अभी भी रफ एजेस हैं वो आपके बॉडी में सारे सॉफ्ट हो जाएँगे। अच्छा, इसका दूसरा पार्ट, जैसे मैंने बताया कि थायराइड स्टैमिना, प्रोटीन का बनना शरीर के अंदर, हार्मोन का बनना, ये सारा एक साथ में रिलेटेड है। हार्मोन की डेफिशिएंसी की वजह से Goiter होता है, तो हार्मोन की भी कमी पूरी हो जाएगी आपके बॉडी में, तो Goiter की सिचुएशन सॉल्व होनी शुरू हो जाएगी। लेकिन कभी-कभी फिजिकलिटी में कोई चीज अगर आ गई है तो रीजन उसका जो पीछे का प्रॉब्लम है वो तो सॉल्व हो जाता है, मगर वो मास कभी-कभी ज्यादा समय तक रहता है, उसको खत्म होने में थोड़ा टाइम लग सकता है। लेकिन प्रॉब्लम खत्म हो जाए, कॉस्मेटिकली अगर कोई चीज है तो एक्चुअली आपका बॉडी का रिस्क तो गया ना, खत्म हो गया।
तो ये ज़रूर ये दो चीज़ है जिसकी वजह से आप देखेंगे कि Goiter की प्रॉब्लम जो अंडरलाइंग कॉज है वो चला जाएगा और धीरे धीरे वो कम होने की तरफ में जाता जाएगा। इसमें और चीज़ें भी हो सकती हैं, और चीज़ें भी हो सकती हैं, जैसे कि मैंने आपको एक एग्जांपल दे के बताया, बॉडी के अंदर अगर स्टैमिना कहीं होता है तो उसमें किसी भी तरीके का एक्सेस आप देखने को नहीं मिलेगा। किसी भी मजदूर को आप मोटा नहीं देखेंगे। जो बहुत लोड वाला काम करते हैं वो लीन होते हैं। तो वो स्टैमिना फैक्टर अगर हम कम करें, ज़्यादा करें, स्टैमिना अगर वापस लेके आए जो कम हो गया है, तो आप ये भी देखेंगे कि इस तरीके से अननेसेसरी ओवरग्रोथ या बॉडी का इवन स्ट्रक्चर का डिविएट होना, ये भी सॉल्व हो जाता है।